हुआ ये दोस्तों कि इसके ऊपर मैंने ट्वीट करा और मैंने ये लिखा, देखिए कि some Pakistanis will humiliate their country on a global platform just for petty political point scoring at home. India, Israel and US together cannot inflict the kind of damage on Pakistan that the Pakistanis do regularly. All wounds are self-inflicted. तो मैंने बोला यार ये पाकिस्तानी ने खुद की बेइज्जती करवाते हैं अब्रॉड, छोटे छोटे अपने मुझे सियासी फायदा हो जाए घर में बाहर, मुझे मेरी पार्टी पीटीआई नून लीग you know इसके बीच में पीपीपी, इसके बीच में लड़ाई में मुझे थोड़ा सा फायदा हो जाए, चलो अपने प्रधानमंत्री को जलील कर दो बाहर कि देखो ये प्रधानमंत्री भीख मांगने गया तो कोई आया ही नहीं भीख देने के लिए, ये तो अकेला बैठा हुआ है यहाँ पे मायूस सा है। तो ये मैंने, अच्छा ख्वाजा आसिफ जो कि रूलिंग पार्टी का जाहिर सी बात है पाकिस्तान का वो डिफेंस minister है, सिटिंग डिफेंस minister आज की तारीख में, वो मेरे ट्वीट को लगा के कहता है India PTI and TT on same page. और या तो ख्वाजा आसिफ साहब को अंग्रेजी नहीं आती समझ में, there is something wrong with him. Sir you are the defence minister of Pakistan, आपका प्रोटोकॉल है, आपके बंदे हैं वहां पे, कोई तो होगा पूरे मिनिस्टर ऑफ डिफेंस में इंग्लिश बोलने वाला। मैंने क्या लिखा है, आप जवाब क्या दे रहे हैं? मैं आपके सपोर्ट में बोल रहा हूं, आप ये कह रहे हैं Pakistan PTI and TT, TT क्या है ये? शायद टीटीपी की बात कर रहे हैं, मुझे नहीं पता किसकी बात कर रहे हैं, आर ऑन सेम पेज। ख्वाजा साहब इसमें पीटीआई कहां से आ गया? Where does PTI coming from? हम तो आपको सिर्फ ये बता रहे हैं कि ये शिरीन मजारी को ये काम नहीं करना चाहिए था जब आपके मुल्क, आपका मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है। और ये बाद में जो शीरीन मजारी हैं वो भी बीच में पड़ गई इनके ट्वीट को देख के जब इन्होंने पीटीआई लिखी। वो कहती हैं you silly ignorant man, देखिए you silly ignorant man, the Indian army man is actually speaking in support of you and the corrupt cabal and targeting PTI. तो शीरीन मजारी साहिबा क्योंकि थोड़ी पढ़ी लिखी हैं, उनको बात में समझ में आ गई, ये अपने ये जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं ये देसी बंदा है, इस, इसने ऐसी हवा में दाग दिया मामला, तो इसको समझ में नहीं आई मेरी बात। तो ये अभी पाकिस्तान में लेटेस्ट कंट्रोवर्सी चल रही है। अच्छा, प्राइम मिनिस्टर मोदी की जहां तक बात है दोस्तों, पीएम मोदी ने बोला है कि आ, ये voice of global south summit है जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर मोदी कहते हैं world is in a state of crisis, दुनिया एक क्राइसिस के बड़ी परेशानी के दौर से गुजर रहा है। Your voice is India's voice, your priorities are India's priorities, says Prime Minister Modi after virtually inaugurating the Voice of Global South summit. ये voice of global south, global south वो है जो सदर्न आप देखेंगे हेमिस्फीयर की जो कंट्रीज हैं, जो साउथ में कंट्रीज हैं, आ, उनकी आवाज बनने की कोशिश करी और जी ट्वेंटी के पहले ये समिट करवाया प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। और प्राइम मिनिस्टर मोदी का यह कहना है कि यार हम आपकी आवाज बनेंगे, आपकी आवाज भारत की आवाज बनेगी, भारत आपकी आवाज बनेगा, आपकी जो प्रायोरिटीज हैं वो भारत की प्रायोरिटीज होंगी। यानी कि भारत ने बोला है जो गरीब मुल्क हैं हम उनको अपने साथ लेके चलेंगे। मुझे लगता है बहुत बड़ा एक डिप्लोमेटिक कदम प्राइम मिनिस्टर मोदी और डॉक्टर एस जयशंकर ने उठाया है, जहां पर वर्चुअली सबको एक साथ ले लिया और बोला, बेसिकली एजेंडा सेट कर दिया उन्होंने जी ट्वेंटी का। मैं आपको बताऊं, एजेंडा सेट कर दिया।
इनको शायद फर्स्ट ऑफ जनवरी से सदारत मिली थी, प्रेसिडेंसी मिली थी जी ट्वेंटी की, और जनवरी के ही महीने में इन्होंने कर दिया खेल, ये समिट कर दिया। अभी जनवरी है, जनवरी के महीने में इन्होंने खेल सेट कर दिया अपना और समिट वमिट करके बिल्कुल फर्स्ट टू वीक्स में क्लोज कर दिया मामला कि भाई ये हमारे प्रायोरिटीज हैं। तो ये बोला है कि ग्लोबल साउथ जो है इसका एडिक्वेट वॉइस नहीं है। Eight decades old model of global governance that should shape and that it should shape the emerging order, ये सही नहीं है। तो आठ डेकेड पुराना, अस्सी दिहाई पुराना एक मॉडल है उनका। मुझे लगता है यूनाइटेड नेशंस की तरफ इशारा है मोदी जी का कि आपने एक मॉडल बनाया कि दुनिया कैसे चलेगी, वो आठ दिहाई पुराना है, आठ दशक पुराना है, वो रेलिवेंट है ही नहीं मॉडल, वो मॉडल ही रेलिवेंट नहीं है। तो ये जो जी ट्वेंटी है ज्यादा रेलिवेंट है, ग्लोबल साउथ ज्यादा रेलिवेंट है। यहाँ पे मैक्सिमम पॉपुलेशन दुनिया की यहाँ पे रहती है, इमर्जिंग इकोनॉमीज यहाँ पे हैं, बड़ी बड़ी इकोनॉमीज यहाँ पे, और भारत सबको साथ लेके चलेगा। ग्लोबल साउथ की बात करिए भारत ने, और मोदी जी ने बहुत शानदार कदम उठाया है ये। अच्छा, पाकिस्तान अपने दोगलेपन से बाज नहीं आया भाई। पाकिस्तान ने 159, ठीक है, एक सौ उनसठ कंटेनर एमुनिशन भेजे यूक्रेन। यानी कि Pakistan is planning to dispatch 159 containers of ammunition including projectiles and primers to Ukraine via port in Poland this month, according to people aware of the matter. A vessel named BBC Vesuvius will carry 155 mm projectiles, M4A2 propelling back charges, M82 primers and PDM fuses, said the people. Earlier, Pakistan played a critical role in transfer of arms on behalf of UK to Ukraine. देखिए बेसिकली क्या कर रहा है कि पाकिस्तान को पैसे मिल रहे हैं। कभी बोला कि डेमोक्रेसी और जेंडर इक्वालिटी के नाम पे कुछ पैसे दे दिए, फिर यूएस ने फंड के नाम पे 100 मिलियन दे दिए, फिर किसी ने कुछ दे दिए। ये पाकिस्तान, देखिए पाकिस्तान क्या कर रहा है, एक तरफ तो गले मिल रहा है रशिया के कि हमें आप सस्ते में वीट दे दो, सस्ते में तेल दे दो, और वहां पे अमेरिका और यूरोप के प्रेशर में आके रशिया को धोखा दे रहा है। भाई रशिया और यूक्रेन की जंग चल रही है, रशिया और यूक्रेन की जंग चल रही है, लोग मर रहे हैं इधर भी और उधर भी। पाकिस्तान को क्या करना चाहिए था कि पाकिस्तान को इस चीज में क्लियर कट चीजें अपनी करनी चाहिए थी कि भाई हम किसी की साइड में नहीं पड़ेंगे। और जब इमरान खान गया था ना रशिया, इमरान खान यूक्रेन नहीं गया, इमरान खान रशिया गया था रशिया से दोस्ती करने के लिए। वो पुतिन से मिला वहां पे जाके, वो कहता है कि हम तो यार हैं आपके। इमरान खान ने कुछ महीने पहले, साल भी नहीं हुआ इमरान खान को गए, इमरान खान I think 22 या 23 फरवरी को गया होगा, ठीक है, तो 11 महीने पहले इमरान खान गया रशिया और बोला कि जी हेलो how are you.
उसने वहां पे पुतिन से हाथ मिलाया, बोला it's amazing to be here. अगले दिन लड़ाई छिड़ गई, बड़ा कंट्रोवर्शियल हो गई इसकी विजिट, लेकिन इमरान खान गया था। And let us give the benefit of doubt to Imran Khan कि उसको नहीं पता था लड़ाई होने वाली है उस तारीख को, उसको क्या पता। पर इमरान खान ने पूरी कोशिश करी कि रशिया से भी मदद ले और कोशिश करे कि इस जंग में किसी की तरफदारी ना करे। ये इमरान खान की कोशिश थी। वो कोशिश में कामयाब नहीं हो पाया, उसकी सरकार गिर गई, गिरा दी। वो तारीख बताएगी, इतिहास बताएगा, हम तो कोई नहीं होते बोलने वाले। लेकिन fact of the matter is कि वो चाह रहा था कि बैलेंस हो जाए और पाकिस्तान को फायदा मिल जाए। ये इमरान खान का एम था। अब हुआ ये कि ये भाइयों ने क्या करा है कि अमेरिका से पैसे लेके अब यूक्रेन को हथियार दे रहे हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है अमेरिका भी दे रहा है। अब अमेरिका कह रहा है कि तुम भी दो, क्योंकि लड़ाई में तो आपको चाहिए। और 155 ये कौन से हैं? आ, ये सेम प्रोजेक्टाइल्स हैं जो आर्टिलरी में इस्तेमाल होते हैं। बोफोर्स की जो तोप है जो भारत के पास है, आपने बोफोर्स का नाम सुना होगा, वो भी 155 mm है। मैं ये नहीं कह रहा कि यूक्रेन बोफोर्स चला रहा है, मैं कह रहा हूं उसी टाइप का शेल, उसी कैलिबर का शेल, क्योंकि पाकिस्तान भी 155 यूज करता है और ग्लोबली एक्सेप्टेबल है 155 mm, तो वही पाकिस्तान ने यूक्रेन को दे दिया, यानी कि रशिया की पीठ पे खंजर घोंप दिया पाकिस्तान। रशिया हमारा दोस्त है। कौन से पाकिस्तानी ने पिछले दो साल में यह नहीं बोला टेलीविजन पे कि रूस हमारा दोस्त है और रूस हमारा यार है? और अब दुनिया में अब देखिएगा तीन चार ग्रुप्स बन रहे हैं, टर्की, पाकिस्तान, चाइना, रशिया। ये किस पाकिस्तानी टीवी एंकर ने नहीं बोला? अब वही टीवी एंकरों को सांप सूंघ गया पाकिस्तान में। कोई ये नहीं पूछ रहा कि भाई तो तुम्हारा दोस्त था, तुम उसके खिलाफ हथियार क्यों दे रहे हो? Pakistan is actually supplying weapons to Ukraine. क्यों? अमेरिका से पैसा मिल रहा है। फिर इन्होंने अपने मुल्क की जो डिप्लोमेसी, अपने फॉरेन पॉलिसी है, सस्ते दामों में बेच दी। और इस सस्ते दामों में अपने मुल्क को बेचना है पाकिस्तान की पुरानी रिवायत है। ये आज से नहीं कर रहे, ये सात दशक से कर रहे हैं, ठीक है ना।